देखिए दोस्तों, घर के tiling वर्क के लिए हम अच्छे से अच्छे tile का इस्तेमाल करते हैं। पर क्या हो, अगर आपके मिस्त्री ने tile ही प्रॉपर तरीके से नहीं लगाई तो आपके इतने अच्छे tile का भी कोई फ़ायदा नहीं होता। तो इस वजह से आज के वीडियो में हम ऐसी चीज़ें जानेंगे जिनसे कि आप चेक कर सकते हो कि आपके घर की tile जो है, वो प्रॉपर तरीके से लगी हुई है या नहीं। अब ये वीडियो जो लोग फ्रेशर सिविल इंजीनियर है और जो लोग अपना घर बनवा रहे हैं, उनके बहुत ज़्यादा काम में आएगी। अगर आप इन बातों का ध्यान नहीं रखोगे तो आगे चल के आपके घर की tile जो है, वो टूट सकती है, उखड़ सकती है और तो और कुछ जगह पर आपको लीकेज का भी सामना करना पड़ सकता है। तो अगर आप इन चीज़ों से बचना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। और खास करके जो आपका बाथरूम होता है, वहाँ पर आपको कौन कौन सी चीज़ों की तरफ़ ध्यान देना है, उसे मिस बिल्कुल भी मत कीजिए। तो वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। सबसे पहला पॉइंट आ जाता है, जब आपका tiling वर्क कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद में आपको साउंड टेस्ट करके देख लेना चाहिए। जैसा कि ये मिस्त्री हर एक tile के ऊपर हथौड़ी के उल्टे बाजू से ठोक के देख रहे हैं कि कहीं पर उन्हें हॉलो साउंड तो सुनाई नहीं देता। कुछ tile के ऊपर आपको एक हार्ड साउंड सुनाई देता है तो कुछ जगह पर आपको एक खोखला साउंड सुनाई देता है। तो इसके लिए आपको किसी स्पेशल इंस्ट्रूमेंट की भी ज़रूरत नहीं होती है। आप किसी कॉइन, मार्बल या फिर किसी tile के टुकड़े से भी वहाँ पर tile बजा के देख सकते हो कि वहाँ पर कहीं पर खोखला साउंड तो नहीं सुनाई दे रहा है। और ऐसे खोखले साउंड सुनाई देने वाले tile के ऊपर आपको एक मार्किंग करके रखनी है, जिससे कि आपको पता चले कि इस tile को आपको रिप्लेस करना है। और जितना काम आपका नया होगा, जितना तुरंत आप इस tile को रिप्लेस कर देंगे, उतना आपके लिए सही होता है। अब यहाँ पर हॉलो साउंड सुनाई देने वाले tile को चेंज करने का क्या रीजन होता है? एक तो ऐसी tile जो होती है, वो नीचे से खोखली होती है, जिसकी वजह से कभी कोई हेवी वेट उसके ऊपर आ जाता है, ऐसे वक्त में tile जो है वो क्रैक हो सकती है, आगे चल के ऐसी tile उखड़ भी जाती है। तो इस वजह से तुरंत ही इस tile को आपको रिपेयर कर लेना है, क्योंकि जब आपका tiling वर्क फ्रेशली कंप्लीट हुआ होता है, ऐसे में आपके पास स्पेयर में एक दो tile तो पड़ी हुई होती है, तो उसका आप तुरंत इस्तेमाल कर सकते हो। मार्केट में छह सात महीने बाद आपको वैसी tile मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, और तो और आपके कारीगर की गलती की वजह से ये चीज़ हुई है, तो इस वजह से आप उसके पास से ये चीज़ तुरंत ही फिक्स करके ले सकते हो। अगला पॉइंट आ जाता है कि आपको सभी tile का एक प्रॉपर तरीके से inspection कर लेना है। आपको यह देखना है कि कहीं पर आपकी tile टूटी हुई तो नहीं है, यानी कि कुछ कुछ tile के कॉर्नर्स टूटे होते हैं तो कुछ tile के ऊपर क्रैक्स होते हैं। इन माइनर क्रैक्स वाले tile को भी आपको चेंज करवा लेना है, क्योंकि जैसे कि मैंने आपसे कहा कि फ्रेश काम अच्छे तरीके से कंप्लीट हो पाता है, आपको उसके लिए ज्यादा खर्च भी नहीं आता। अगला पॉइंट आ जाता है जो कि है आपको कॉर्नर्स चेक कर लेना है। जहाँ तक बात आती है आपके tile के जो कॉर्नर्स होते हैं तो उन्हें आपको एक बार प्रॉपर तरीके से चेक कर लेना है। आपको यह ज़रूर ध्यान में रखना है कि जब भी आप उसके ऊपर से हाथ फेरते हो, ऐसे वक्त में आपको एक स्मूथ फिनिश मिलनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक साइड की tile ऊपर आ गई है, दूसरी साइड की tile जो है नीचे चली गई है। अगर आपकी tile बहुत ज्यादा बेंड है तो ऐसे tile का आपका tiling वर्क करते समय इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पर ये जो बीच का पोर्शन होता है वहाँ पर भी आपको ऑफसेट फील नहीं होना चाहिए। जिस तरह से हम कॉर्नर पे हाथ घुमाते हैं ऐसे वक्त में हमें एक स्मूथ फिनिश मिलती है, उसी तरह से ये जो tile जॉइंट्स होते हैं वहाँ पर भी हमें एक स्मूथ फिनिश मिलनी चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता तो ऐसे वक्त में ये ऑफसेट आपको पैर को लग सकता है, उसके बाद में यहाँ से पानी भी नीचे चला जा सकता है और यहाँ पर आप ग्राउट भी प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाते हो। और जहाँ तक बात आती है, ये जो tile की लाइंस होती है, ये भी एक लाइन में होनी चाहिए, ये नहीं कि थोड़ी सी आगे पीछे है। अब ये चीज करते समय आपके कारागिर की कारागिरी काम में आती है, क्योंकि tile में भी थोड़ा सा डिफरेंस होता है। इस चीज को ध्यान में रखते हुए कारागिर ने tile को लगाना चाहिए। अब बात करते हैं इस वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट की, जो कि है आपके बाथरूम के रिलेटेड। जब भी आप बाथरूम में बॉटम tile लगाते हैं, ऐसे वक्त में आपको प्रॉपर तरीके से आउटलेट की तरफ स्लोप देना चाहिए। अगर आपने प्रॉपर तरीके से स्लोप नहीं दिया, ऐसे वक्त में आपका पानी जो है एक जगह पर रुक जाएगा और वहीं से नीचे की तरफ चला जाएगा, जिसकी वजह से आगे चल के लीकेज हो सकता है। अब इसका टेस्ट करने का सिंपल तरीका यह है कि एक मग में थोड़ा सा पानी लीजिए और उसे अपने बाथरूम में डाल दीजिए। थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिकली वो जो है वो आउटलेट के तरफ चला जाना चाहिए और उससे होता हुआ नीचे की तरफ। अगर ऐसा नहीं होता, वो पानी जो है एक जगह पर ठहर जाता है, वो लीकेज का कारण हो सकता है। तो उसे आप अपने मिस्त्री को बता के तुरंत फिक्स कर लीजिए। भले ही इसमें आपका थोड़ा सा ज्यादा खर्च हो, पर इस चीज को आपको अवॉइड नहीं करना है, क्योंकि आगे चल के इससे भी ज्यादा खर्च आपको लीकेज निकालने के लिए करना पड़ सकता है। अगला पॉइंट आ जाता है जो आपकी वॉल टाइल्स होती है, उन्हें आपको प्लम बॉब की मदद से एक बार जरूर चेक कर लेना है कि वो वर्टिकल डायरेक्शन में है या नहीं, क्योंकि कभी गलती से अगर आपकी दीवार बेंड है, उसके ऊपर प्लास्टर भी वर्टिकल डायरेक्शन में नहीं आया, इसका मतलब ये नहीं होता कि आप tile भी उसी तरह से लगाए। तो इस वजह से प्लम बॉब की मदद से चेक कर लीजिए tile जो है वो वर्टिकल डायरेक्शन में है या नहीं। जहाँ तक बात आती है tile का जो टॉप होता है, चाहे वो आपके किचन के वॉल tile का टॉप या फिर आपके बाथरूम के tile का टॉप हो, तो उसे भी आपको लेवल ट्यूब की मदद से चेक कर लेना है। अब कुछ लोग कहेंगे कि अगर स्लोप दिया है तो tile थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती है, तो वो डिफरेंस आप जो है वो आपकी जो बॉटम में लगने वाली tile होती है वहाँ पर आप निकाल सकते हैं। जहाँ तक बात आती है tile फिक्स करते समय आपको कट पीस जो होते हैं उन्हें ऐसी जगह पर लगाना चाहिए जहाँ पर वो डायरेक्टली आने के बाद आपको दिखाई न दे। और जब आपका tiling वर्क कंप्लीट हो जाता है तो tile को ग्राउट करना बिल्कुल भी ना भूले। तो इन सभी चीजों को जरूर चेक कर लीजिए। और खास करके जो आपका टॉयलेट का एरिया होता है वहाँ पर आपको tile के जो जॉइंट्स है उन्हें अच्छे से फील कर लेना है, क्योंकि सबसे पहले पानी जो है वो tile जॉइंट्स में से ही नीचे चला जाता है। अगर आपके कोई सवाल है या फिर कोई सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कैसे चलेगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।